Good dear student, myself Pradeep Sharma. Dear student, कल हमने आपको पानी के बारे में बताया था। ये आप जो आपका जो आपका टेक्स्ट बुक है उसमें आप पेज नंबर देख सकते हैं 127, 126। तो इसमें यहाँ से आज हम स्टार्ट करेंगे। कल हमने यहीं से छोड़ा था, वाटर के बारे में बताया था आपको कि कितना वाटर आपका अवेलेबल है यहाँ पर ग्राउंड पर, और उस अवेलेबल वाटर में भी कितना हम फ्रेश वाटर है जो यूज़ करते हैं। फ्रेश वाटर का भी बहुत सारा हिस्सा जैसे आपको बताया था, फ्रेश वाटर का बहुत सारा हिस्सा कहाँ पर है, वो आपका आइस कैप में है या ग्लेशियर्स में दिया हुआ है। तो फ्रेश वाटर बहुत कम है आज की डेट में। और आपको जैसे हमने बताया कि जो आपका वाटर है वो जीवन का जो भी लिविंग थिंग्स है, मे बी ये प्लांट्स में भी ये ह्यूमन में भी ये एनिमल, सभी को उसकी आवश्यकता होती है। इवन दो अगर डायरेक्ट वे आवश्यकता हो तो इनडायरेक्ट वे में भी होती है, क्योंकि जो प्लांट्स ग्रो करते हैं वो ज़मीन से लेते हैं और उसको प्लांट से हमारा फूड भी बनता है, एनिमल्स का भी फूड बनता है। तो कहीं ना कहीं we are totally dependent on that. आपको बताया जैसे कि फ्रेश वाटर कम है, तो फ्रेश वाटर कम होने से अगर एक साइकिल, जैसे आपने पढ़ा होगा कि वाटर साइकिल होता है, अगर हम उसे एक्सेस वे में यूज़ करते हैं तो वाटर साइकिल वो टूट जाता है। वाटर साइकिल जब टूट जाता है तो हमारा जो पानी है वो जल्दी खर्च हो जाएगा, दूसरा पानी आने में समय लगेगा। और आपको मालूम है कि ज़्यादा समय तक आप पानी के बिना नहीं रह सकते हैं। तो हमें पानी को कंजर्व करना चाहिए, सुरक्षित करना चाहिए। जो फ्रेश वाटर है वैसे भी कम है अर्थ पर, तो उसको हमें सेव करना चाहिए। तो इसके बारे में आपका बताया गया। ये केवल रिवीजन है आपका, क्योंकि इसमें जल्दी से आपको इतनी कोई दिक्कत नहीं है। तो conservation of water, conservation of water के लिए हमें क्या करना चाहिए, हम जनरल वे में आपको बताते हैं कि सबसे पहले क्या है आपको, सबसे पहले आपको पानी को पोल्यूट नहीं करना चाहिए। बहते हुए पानी को, फ्रेश वाटर को पोल्यूट नहीं करना चाहिए, चाहे इंडस्ट्रीज़ का वेस्ट हो, चाहे आपका खुद का वेस्टेज हो, वो आपको बहते हुए पानी में या उसमें नहीं डालना चाहिए। गार्बेज को हमें दबा देना चाहिए, ठीक है। दूसरा चीज़, एक्सेस वे में हमें वाटर यूज नहीं करना चाहिए। जैसे हम कभी-कभी ब्रश करते हैं, आपका ऊपर दिया होगा, देखो ब्रश करते हुए देखो टेप चला हुआ छोड़ दिया आपने, ठीक है, आप इससे नहा रहे हैं, इससे ज़्यादा पानी खर्च हो रहा है आपका, भाई इससे आपका ज़्यादा पानी खर्च हो रहा है फव्वारे से। बाकेट से नहाएंगे तो पानी लिमिटेड यूज होगा, ठीक है। ऐसी टैप को खुला ना छोड़ें, टैप को खुला छोड़ेंगे तो आपका ज़्यादा पानी वेस्ट होगा। ये चीज़ें आपकी दी गई हैं। तो बहुत सारे वे हैं कि हम पानी को कंजर्व कर सकते हैं। दूसरा, हम जो है जो फ्रेश वाटर से हम उसको किस प्रकार से अप्लाई करते हैं और कहाँ कहाँ हमें यूज़ करना चाहिए, इन्हें प्रॉपर वे हमें वो सीखना चाहिए। तो ये इसको आप थोड़ा सा आप देखेंगे। Beside the discharge of the underground, ये बताया कि ये सारा इसमें दिया, जो भी इंडस्ट्रीज से वेस्ट होता है उसको ट्रीट करना चाहिए आपको। पहले उसको जो हार्मफुल सब्सटेंसेस हैं जिससे कि हमारा सोइल भी उससे डिग्रेड हो सकता है, पानी भी डिग्रेड होगा, उसको हमें पहले ट्रीट करना चाहिए, तब वो पानी में डिस्चार्ज करना चाहिए। तो ये चीज़ें थोड़ी सी आपको देखनी है। आगे देखते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा और दिया है, प्लांट्स प्रोड्यूस ऑक्सीजन। देखिए प्लांट्स प्लांट्स हैं जो सारे जो एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, ये तो आपको पता ही है कि प्लांट्स जो हैं प्रोड्यूस क्या करते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। ऑक्सीजन हमारे जीने के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है, ऑक्सीजन के बिना आप ज़िंदा नहीं रह सकते, तो हमें प्लांट्स भी नहीं कट करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो हमारी बेनिफिट्स के लिए दी गई हैं, तो इसको थोड़ा सा आप एक बार ज़रूर रिवाइज कर लेंगे। अब आगे इसमें टॉपिक आता है natural vegetation and wild life. Natural vegetation मैंने आपको बताया था कि आप उसे ऐसा वेजिटेशन, वेजिटेशन क्या होता है, वनस्पति होता है। वनस्पति का मतलब है पेड़ पौधे, ठीक है, जितना भी पेड़ पौधे हैं, हर्ब्स हैं, आपका किसी प्रकार का है, वो सारे वेजिटेशन में आते हैं। और नेचुरली का मतलब है कि there is no interfere of the human in their growths, यानी कि उनकी ग्रोथ के लिए ह्यूमन का कोई जिम्मेदारी नहीं है, वो अपना आप ही नेचुरली प्रकृति में उगते हैं। एंड वाइल्ड लाइफ यानी कि जंगली जीवन, आपने पता जहाँ पर पौधे उगते हैं, जंगल होता है, वहाँ पे जंगली जीवन भी मिलता है, पशु भी मिलते हैं, डिफरेंट टाइप के इंसेक्ट्स भी मिलते हैं, रेप्टाइल्स भी मिलते हैं, ये सब चीज़ें आपको मिलती हैं, ये आप लोगों ने देखा होगा, बिल्कुल आप उसको देखिएगा। तो यहाँ पर आपका देखा है प्लांट्स प्रोड्यूस ऑक्सीजन, हमने आपको बता दिया था, इस पहले बता दिया, प्लांट प्रोड्यूस ऑक्सीजन, फूड भी हमें प्रोड्यूस करता है, शेल्टर भी यूज़ कराता है और एटमॉस्फेयर को भी मेंटेन करता है। द रूट्स ऑफ प्लांट जो हैं वो क्या करती हैं, आपको मिट्टी को जकड़े रहती हैं। पानी, जैसे हमने कहा था कि सोइल के बारे में बारिश का पानी आया और ऊपरी मिट्टी बहकर चली गई, जो फर्टाइल लैंड है वो फिर इनफर्टाइल लैंड में हो गया, यानी कि जो उपजाऊ क्षेत्र था वो अनुपजाऊ क्षेत्र हो गया है। तो उसके लिए भी इन्होंने कहा कि जो रूट्स होती हैं प्लांट्स की वो भी पकड़ कर रखती हैं। द अलाउ प्रोक्लेशन, इसमें एक वर्ड दिया गया प्रोक्लेशन। प्रोक्लेशन का मतलब है रिस रिस कर पानी का जमीन के अंदर जाना, रिस रिस कर पानी का जमीन के अंदर जाना। मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ये क्या है आपका, ये आपका है, मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे ये आपका लैंड है, इसको ध्यान करिएगा। यहाँ से बारिश पड़ी, बहुत बारिश बारिश पड़ रही है, ये आपका देखिएगा, ये बारिश पड़ी है यहाँ पर। तो जो कच्ची मिट्टी होती है उसमें थोड़े से स्पॉट्स होते हैं, छिद्र होते हैं, तो उसमें पानी धीरे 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 जा कर के नीचे वो ग्राउंड वाटर में चला जाता है, ठीक है। और ग्राउंड वाटर को हम उसे फिर एडजस्ट कर लेते हैं बाय समरसीबल, नल या अदर्स में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने इसको प्लांट्स के बारे में बताई थी। अब पहले हम बात करते हैं वेजिटेशन की, तो हमने बात कर ली थोड़ा सा। अब जो वाइल्ड लाइफ की बात करते हैं, benefits of the wild life, बिल्कुल बहुत important. The people the they provide us with the product like milk, meat, eggs. देखिए ठीक है, भाई जो जानवरों से हमें चीज़ें प्राप्त होती हैं, जानवरों से हमें दूध प्राप्त होता है, गाय का, भैंस का दूध घी पीते हैं आप, उनसे जो जब मरने के बाद उनसे जो चमड़ा निकलता है उसके शूज़ बनाते हैं आप, उनसे जो सींग वींग होते हैं उनसे कुछ और बनाते हैं आप। दूसरा उनसे मीट भी मिलता है, उनसे अंडे भी मिलते हैं एनिमल्स, और ये जो आपने वाइल्ड लाइफ में देखा मुर्गी अंडा देती है तो उनसे ऊन भी मिलती है, भेड़ से ऊन निकाली जाती है। तो ये बेनिफिट्स हैं आपके जंगल जो आपके जानवरों से, या आपको दिखाया गया भी होगा। इंसेक्ट लाइक, अब देखिए कुछ इंसेक्ट होते हैं जैसे बीज, मधुमक्खी आपने देखी होगी, क्या देती है हमें बच्चों? शहद देती है, शहद। They also help in the pollination of the flowers. अच्छा, फ्लावर्स में क्या होते हैं, नर और मादा अलग अलग भी होते हैं, तो उनका नर और मादा को मिलाने को उसको पोलिशन बोलते हैं। पोलिशन का मतलब है एक प्रकार से उनका नेक्स्ट जनरेशन बनाना। तो ये जो इंसेक्ट्स हैं उनके पैरों में चिपक जाते हैं, जब वो दूसरे फूल पर बैठता है तो उस वहाँ चले जाते हैं। तो इस प्रकार से एक नया प्लांट्स का बीज तैयार हो जाता है, तो ये उसमें भी मदद करते हैं। Certain insect and birds feed on dead plants. देखिए कुछ क्या है जो पशु हैं, पक्षी हैं, वो जो किस पर निर्भर करते हैं, जो डेड प्लांट्स हैं या एनिमल्स हैं उस पर भी निर्भर करते हैं। अगर डेड प्लांट्स और एनिमल्स ऐसी जंगल में रह जाए तो ऐसी वो बीमारी कर देगा। तो उसको डिकम्पोज करने के लिए ऐसे बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं, बर्ड्स हैं जो उनको खाती हैं। चील है, जैसे चील ले लीजिएगा, और बहुत सारे इंसेक्ट हैं जो डिकम्पोज कर देते हैं। तो ये थोड़ा सा आपको थोड़ा, मैं चैप्टर को केवल रिवीजन करा रहा हूँ तो इसे थोड़ा सा जल्दी करा रहा हूँ, तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान कर लेंगे। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ नेचुरल वेजिटेशन, देखिए नेचुरल वेजिटेशन में आपका दिया गया है कहाँ कहाँ पर कहाँ कहाँ किस प्रकार के ग्रास लैंड्स हैं, किस प्रकार का फॉरेस्ट है, सब्स है, जैसे टुंड्रा प्रदेश दिया हुआ है, और वो किसके बेस पर है, पानी के बेस पर। आपको पता है कि प्लांट्स को अपना भोजन बनाने के लिए सनलाइट भी चाहिए, आपको पानी भी चाहिए। तो यहाँ पर उसी प्रकार से उन्होंने दिया कि रेन के हिसाब से कि ज़्यादा रेन होती है, जहाँ पे हैवी रेन होती है तो वहाँ पर एवरग्रीन फॉरेस्ट पाया जाता है। जहाँ पर कम होती है, मतलब जो मीडियम होती है, नॉर्मली हंड्रेड सेंटीमीटर से ज़्यादा की बारिश होती है, टू हंड्रेड के बीच की होती है। देखिए जहाँ पर एवरग्रीन फॉरेस्ट होगा वहाँ पर मोर देन 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होगी, ठीक है। जहाँ पर डिसीडियस फॉरेस्ट होगा वहाँ पर 100 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होगी, और जहाँ पर 20 सेंटीमीटर या 30 सेंटीमीटर बारिश होगी वहाँ पे क्या होगा, थॉर्नी फॉरेस्ट होगा। तो आप ये देख सकते हैं इसी प्रकार से कि डिपेंड ऑन द वाटर पर फॉरेस्ट की टाइप्स भी हमारे आप पहचान कर सकते हैं। अब कहाँ कहाँ विशेष आपको मिलेंगे, जैसे यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे आपका दिया हुआ ग्रासलैंड, वेल्स है, पेरीज है, इनके रीज़न भी बताएंगे कहाँ कहाँ पर हैं, ये आपको हमने आपको बताया। जैसे यहाँ पे दिया दूसरा आपका, जैसे सहारा डेजर्ट दिया आपका, ये सहारा डेजर्ट है, यहाँ पर डेजर्ट में किस प्रकार का वेजिटेशन पाया जाता है। ये सब प्रकार आप देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर पानी तो कम होगा डेजर्ट में, तो वहाँ पर थॉर्नी फॉरेस्ट होगा, क्योंकि जब सन का जो सनलाइट प्लांट्स पर पड़ता है तो जो सन के प्लांट्स के अंदर जो वाटर्स होता है वो एवोपरेट हो जाता है, भाप बन करके वो उड़ जाता है। तो इसी प्रकार से विशेष प्रकार की पत्तियों वाले जो थॉर्नी होते हैं उनकी ऐसे होते हैं कि उनसे एवोपरेशन जो प्लांट्स के अंदर पानी है वो जल्दी एवोपरेट नहीं हो पाता है। तो ये आप इसमें देख सकते हैं। और ये जो आपको पता है कि हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, जितना भी लिविंग थिंग्स हैं वो एक दूसरे से जुड़ी हुई है, कहीं डायरेक्ट वे इनडायरेक्ट वे एक चैन बनी हुई है। अगर एक चीज़ को हार्म होता है तो दूसरी चीज़ को भी हार्म होगा, इसलिए हमें we have to be maintain the ecological balance. इसलिए हमें वाइल्ड लाइफ पे भी ध्यान देना, फॉरेस्ट पे भी ध्यान देना है, ऐसे एनिमल्स को भी ध्यान देना जो एक्सटिंक्ट होने वाले, जो समाप्त होने वाले हैं, उनको भी सुरक्षित करना है। तो ये चीज़ें आपको हमने थोड़ी सी बताई हैं। कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल वेजिटेशन, इसके बारे में आपको बताया गया है कि बहुत सारे आज की डेट में गवर्नमेंट ने उसके लिए हमारा बर्ड सेंचुरीज भी बनाई हैं आपको, आपको जैसे क-, और दूसरा क्या है आपको बहुत सारे हमने जो चिड़ियाघर भी बनाए हुए हैं, जूज भी बनाए हुए हैं, या आपको वर्ल्ड लाइफ सेंचुरीज भी बनाई गई हैं, जिसमें हम जो ऐसे जानवरों को, पशुओं को, इन सबको हम क्या है सेफ रखते हैं, उनकी सुरक्षित रखते हैं ताकि इनकी जो प्रजाति है नष्ट ना हो। और फॉरेस्ट को भी हम सुरक्षित रखते हैं, इसलिए हमने फॉरेस्ट के लिए हमने आपको कई प्रकार के फॉरेस्ट बताए हैं, जो सारे फॉरेस्ट गवर्नमेंट के अंडर में आते हैं। और कभी-कभी फॉरेस्ट में अपने आप नेचुरली भी आग लग जाती है गर्मी के समय में, तो फॉरेस्ट फायर से भी उनको बचाते हैं। तो we have to be, uh, save the vegetation and wild life. There are so many different ways, तो you can go through this, आगे आप देख सकते हैं, ठीक है। Forest loss the having devastating, आप इसमें देखिएगा consequences on the environment as well as the wild life, ठीक है। फॉरेस्ट में ही सब कुछ होता है और ये पूरे में दोनों पर डिपेंड करता है, क्योंकि फॉरेस्ट जो है इन्वायरमेंट को भी अफेक्ट करता है और वाइल्ड लाइफ को भी, जंगली जीवन को भी निर्भर करता है, इवन तो वो ह्यूमन की लाइफ को भी अफेक्ट करता है, क्योंकि इन्वायरमेंट में तो ह्यूमन भी आता है ना। तो ये थोड़ा सा आप देख लेंगे। Wild life is affected by the deforestation, बिल्कुल ठीक है, बट फॉरेस्ट ही नहीं होगा। डिफॉरेस्टेशन का मतलब है पौधों को काटना, पेड़ों को काटना, ट्रीज को काटना। अगर डिफॉरेस्टेशन वही नहीं होगा तो सारा इकोलॉजिकल सिस्टम है वो सारा गड़बड़ा जाएगा, ना ऑक्सीजन मिल पाएगी, तो जंगली जीवन भी नहीं रह सकता है। और हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं जितना भी लिविंग थिंग्स है, तो अल्टीमेटली डायरेक्ट वे या इनडायरेक्ट वे आना ह्यूमन पर ही है। लिविंग थिंग्स में तो ह्यूमन भी है ना, ह्यूमन थोड़ी बच पाएगा, एनिमल्स नहीं बचा, या एनवायरनमेंट में जहरीली गैस घुल रही है, ऑक्सीजन नहीं है, तो आप क्या कार्बन डाइऑक्साइड को पियेंगे?
या खाएँगे या सांस लेंगे, कुछ भी नहीं कर सकते, वी कांट बी सर्वाइव। तो वी हैव टू बी दिस, क्योंकि सारे एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। जैसा आपको पता है भाई, सांप, सांप क्या मेंढक खाता है, मेंढक क्या कीट पतंगे खाता है, तो इसी प्रकार से क्या है, सांप को क्या खाता है, ईगल खाता है, ठीक है। ईगल जो वल्चर है वो नेचुरल आपका सफाई कर्मी है। इसी प्रकार से ह्यूमन क्या खाता है भाई, अंडे भी खाता है, पशुओं को भी खाता है, साग सब्जी भी खाता है, फल भी खाता है। तो ये तो एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, तो इससे एक बैलेंस किया जा सकता है। तो we have to be protect them, ठीक है। अभी इसके लिए हमने एक चीज़ बताई है, इसका लास्ट का टॉपिक चल रहा है आपका, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, C I T E S. C I T E S का क्या होता है, convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. इसमें एक वर्ड आया फोना एंड फ्लोरा। फोना से मतलब है the species of animals belongs to the fauna, the species of plants is called the flora. तो ये आप इसको इसमें समझ लेना। तो इसके लिए क्या है कि हमने सी आई टी एस बनाया हुआ है, उसका क्या मतलब है कि जो इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, यानी कि जिनकी समाप्ति का खतरा है कि ये समाप्त हो जाएंगी भविष्य में अगर इनको अभी संभाला नहीं गया, तो उसके लिए कन्वेंशन बनाया गया कि इंटरनेशनल ट्रेड व्यापार करा गया कि इसको कैसे सुरक्षित किया जाए। उसके बारे में बहुत सारी कंट्रीज़ ने एक नियम और कानून बनाया उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, that is called the C I T E S, ठीक है, प्लांट्स को, एनिमल्स को, तो ताकि उसको सेव कर सके। तो ये डियर स्टूडेंट आपका चैप्टर था। आई होप कि मैंने जो रिवीजन आपका अपनी तरफ से तो ठीक किया है, क्योंकि आपको चैप्टर ये पहले सर ने भी पढ़ा दिया था, अब ये दोबारा से रिवाइज कराया गया है इसका। आज हमने आपको टेस्ट भी लिया था। आई होप कि in future you will read this very carefully. और ये बच्चे जो आपका समरी दिया है, इसको समरी एक बार आप इसको ज़रूर देख लेंगे, ठीक है। For any query you can call to me. Thank you, have a nice day.